असलामों अलेकुम विवर्स, वेलकम टू हाले नूर्स वर्ड, आज मैं आपके लिए हाइवे की स्पेशल बड़ी मशूर कढ़ाई होती है, सुपर हाइवे पे, हाइवे पे, ढाबों पे, होटल और रेस्टरांट्स में ये कढ़ाई मिलती है, मटन या बीफ किसी के भी आप इसको बना सकते हैं, और ये हाइवे स्टाइल कढ़ाई बहुत बहतरीन बनकर तयार होती है, इस हीद पर आपने ये रेसिपी जरूर ट्राइ करनी है, आईए देखते हैं कि हम इसे कैसे बना रहे हैं, इसे बनाने के लिए मैंने कढ़ाई में आधा कब घी लिया है, आ अदरक लेसिन के पेस्ट है, भर कर और एक खाने का चमच हर मिर्चों का पेस्ट है, और अब मैं इसमें शामिल कर रहे हैं गोश्ट हड़ी वाला गोश्ट है ये, मैंने बीफ का इस्तिमाल किया है, आप मटन भी इस्तिमाल कर सकते हैं, बस पिर ये है कि कुकिपिन टाइम जो है वो थोड़ा सा रिडियूस हो जाता है अगर आप मटन इस्तेमाल कर रहे हैं आदे से पॉन गंटे का फर्क आ जाता है गोश्ट को आपने अदरक लेसन के पेस्ट और हर मिल्चों के पेस्ट के साथ बहुत अच्छे तरीके से भूनना है ताकि इसकी स्मेल जो होती है इ पांच तेज करके तकरीबन पांच मिनट देख सकते हैं आप और अब गोश्ट ने अपना कलर जो है वो बिल्कुल चेंज कर लिया है तो अब मैं इसमें टिमाटर रखूंगी आठ चोटे चोटे टिमाटर मैंने बीच में से दो टुकड़े करके जो है वो इसमें रखना श आपने इसको कवर करना है और मीडियम टू लो फ्लेम पर दस से पंदरा मिनट के लिए छोड़ देना है पंदरा मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि टिमाटर बिल्कुल नरम हो गया है और टिमाटरों ने और गोश्ट ने काफी जादा पानी भी रिलेस कर दिया ह बस आप चिम्टे की मदद से हम टिमाटरों के छिलके जो हैं वो अलहदा कर लेंगे ये बड़ी आसानी से जो है वो अलहदा हो जाते हैं आप जैसे भी अलहदा करना चाहें फोक की मदद से आप जिस तरीके से भी इनको अलग करना चाहें अलग कर लें फिर टिमाटरों को ह अलकासा घोटने के बाद तोडने के बाद जो है मैं क्या करूँगी इसमें कुछ मसाले एट करूँगी और इसको दुबारा पानी डाल कर पकने के लिए छोड़ दूँगी अच्छा जी अब ये देख सकते हैं आपके टेमाटर हमारे काफी हद तक घुट गए है नमक मैंने इसमें डाल दिया है हस्पेजाई का कुटी हुई लाल मिर्चे एक खाने का चमच नमक की और मिर्चों की कॉंटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कमिया जादा कर सकते हैं दो गलास पानी शामिल किया है मैंने इसमें इसको मिक्स कर दिया है और अब इसको कवर करके मैं पकने के लिए छोड़ दूँगी चूके मैंने बड़े का गोश्ट इस्तमाल किया है तो मैं इसको देड़ से दो घंटा पकाऊँगी डिपेंड करता है कि आपका गोश्ट कितनी देर में गल जाता है और अगर मटन है तो एक से देड़ घंटे में बासानी गल जाता है डेड़ घंटा हो चुका है और गोश्ट में अभी भी थोड़ा थोड़ा सा पानी मौजूद है बस अब इसे स्टेज पर मैंने इसमें 150 ग्राइम दही शामिल किया है फ्हेंट कर कढ़ाई अमोंगन जब हम बाहर जाकर खाते हैं ना तो काफी सारे लोगों को ये शिकायत होती है कि कढ़ाई में मसाला नहीं होता ग्रेवी नहीं होती है बहुत सुखी-सुखी सी ड्राय-ड्राय कड़ाई होती है और मसाला लिप्टाब होता है। बागों को वैसे ही पसंद होती है लेकिन हमारे घर में सब लोग खूब मसाले वाली कड़ाई खाना पसंद करते हैं. तो इसलिए मैं इसको थोड़ा सा मसाले वाला बनाती हूँ काली मिर्चे मैंने इसमें शामिल की हैं बारी कूट कर एक चाय का चमच भुना कुटा जीरा डिर्ड खाने का चमच भुना कुटा धनिया जाएगा इसमें डिर्ड खाने का चमच ये तमाम इंग्रीडियंट्स आपने बिलकुल लास्ट में आड़ करने, कड़ाई में, स्टार्टिंग में कभी भी आड़ नी करने उससे क्या होते हैं कि एक तो कड़ाई का कलर खराब नहीं होता दूसरा इन मसालों को अगर आप स्टार्टिंग में अड़ कर देंगे ना तो इतनी देर जब ये गोश्ट के साथ पकते हैं ना तो इनकी खुश्बू खुद भखुद खतम हो जाती है तो आप ये लास्ट में अड़ करें और कवर करके इसको 10-15 मिनट और पका लें ताकि दही जो है वो बिलकुल खुश्बू जाए अच्छा कोशिश कीजिएगा कि आप ताजा दही का इस्तमाल करें मेरे पास ताजा दही नहीं था मैंने फ्रीजर का रखा हुआ दही इस्तमाल किया है फ्रीजर का रखा हुआ दही जो है उसका टेक्स्चर जो है वो स्मूथ नहीं होता तो आप कोशिश कीज़ेगा कि ताजा दही इस्तेमाल करें बस फिर आखर में आप इसमें मोटी वली हरे मिर्चे डालें बारी कत्री हुई अद्रग डालें और हरे दनिया डाल कर इसको मिक्स करें और मिक्स करने के बाद इसको कवर करके दो से तीन मिनट का दम जरूर दीजिएगा तो हरे मिर्चों की और अद्रग की और काले मिर्च की और ये आखर में जो आपने मसाले अड़ की है ना इनकी जो खुश्बू निकल कर आती है ना कड़ाई में से वो एक दम लाजवाब होती है तो आपने आखर में ये सब चीज़ें डालने के बाद ना इसको कवर करके दो तीन मिनट का दम जरूर देना है ठीक है तो हरी मिर्चों की खुश्बू और अद्रक की खुश्बू ना इसमें बहुत अच्छी जबर्दस से आती है और ये देखिए तीन मिनट हो चुके हैं और इसमें से इस वक बहुत लाजवाब खुश्बू आ रही है हमारी कड़ाई बिलकुल तयार हो चुकी है रेसिपी जरूर ट्राइ कीजिएगा आप और मुझे दुआ में जरूर याद रखेगा अगर आपको रेसिपी पसंद आए इसको गार्णिश कर दिया है मैंने एक दफ़ा फिर से और अगर आप चाहें तो इसके उपर प्यास के छले भी डाल सकते हैं फिर आप इसको सलाद, रायते के साथ, गर्म गर्म, नान के साथ या चपाती और रोटी के साथ जैसे भी आप खाना चाहें आप एंजॉय करें बहुत शानदार रेसिपी है अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जाने से पहले जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबाईए ताके मेरी तमाम रेसिपीज और तमाम वीडियोस आप सबसे पहले हासिल कर सकें दौा में आद रखिएगा फिर मुलाकात करेंगे किसी और जबरदर से से पहले के साथ तब तक के लिए अला आफिस